नमस्कार, आप तक में आपका स्वागत है। देश की राजधानी दिल्ली स्थित इजरायली दूतावास के बाहर उनतीस जनवरी को हुए बम विस्फोट के पीछे ईरान का हाथ था। इजराइल से अपनी दुश्मनी निकालने के लिए ईरान ने बड़ी ही चालाकी से भारत के लोकल मॉड्यूल का सहारा लिया था। इजरायली दूतावास के बाहर हुए बम विस्फोट की जांच में जुटी एनआईए नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी और इजरायली खुफिया एजेंसी मोसाद को मिले सबूतों के आधार पर यह जानकारी मिली है। आपको बता दें कि जैसे इजरायली खुफिया एजेंसी को मोसाद कहते हैं, वैसे ही भारत की खुफिया एजेंसी का नाम रॉ है। इजरायली दूतावास के बाहर हुए बम धमाके की जांच में एक पत्र मिला था, जिसमें कहा गया था कि यह हमला दो ईरानी नागरिकों की हत्या का बदला लेने के लिए किया गया था। इसके बाद से जांच एजेंसियों ने बम विस्फोट की जांच कई एंगलों से करनी शुरू की थी। इससे खुलासा हुआ कि ईरान की कुद ईरान की जो कुद्स फोर्स ने यह धमाका करवाया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक इजरायली दूतावास के बाहर हुए बम विस्फोट के पीछे ईरानी कुद्स फोर्स का हाथ था, लेकिन यह बम एक स्थानीय भारतीय शिया मॉड्यूल ने प्लांट किया था। इतना ही नहीं, जानबूझकर ऐसे सबूत छोड़े गए जिससे हमले के पीछे आतंकी संगठन इस्लामिक स्टेट का हाथ लगे। इसी योजना के तहत दूतावास के बाहर हुए बम धमाके के बाद एक अनजान संगठन जैश उल हिंद ने इसकी जिम्मेदारी भी ली थी। हालांकि अब आतंक रोधी एजेंसियां अब यह पुख्ता कर चुकी हैं कि यह हमला ईरान की कुद्स फोर्स ने इजराइल के खिलाफ किया था। पहचान उजागर न करने की शर्त पर जांच से जुड़े एक अधिकारी ने बताया कि बम ज़्यादा तीव्रता का नहीं था, न ही इसका लक्ष्य लोगों को नुकसान पहुंचाने का था। यह इसलिए भी हो सकता है कि ईरान शायद भारत के साथ रिश्ते तनावपूर्ण नहीं करना चाहता था, लेकिन संदेश साफ था और खतरा भी असली था। यह बम विस्फोट रिमोट कंट्रोल वाले डिवाइस द्वारा किया गया था। इसके आसपास ज़्यादा क्षति नहीं हुई, लेकिन चारों ओर आसपास जो कारें खड़ी थी उनके डोर की कांच जो है चटक गई थी। आपको ज्ञात हो कि भारत के रिश्ते दोनों देशों में अच्छे हैं, लेकिन ईरान और इजराइल आपसी दुश्मन हैं। ईरान से दोस्ती का कारण भारत का चाबहार बंदरगाह है, जिससे भारत ईरान से तेल लाएगा और बदले में ईरान को चावल देगा, जिससे तेल की कीमतों में गिरावट आएगी और हमारी मुद्रा रुपया का भी माइनस में नहीं जाएगा। भारत जो बंदरगाह बनवा रहा है उसे दूसरे देश भी यूज कर सकेंगे और हमें उन देशों से इजाफा होगा। बात करें इजराइल की तो भारत की खातिर दुनिया से लड़ सकता है। इजराइल रूस जैसा पक्का दोस्त जो आधी दुनिया से लड़ने के लिए तैयार हो गया था। इस खबर में बस इतना ही, मिलेंगे अगली खबर लेकर, तब तक के लिए भारत माता की जय। और हाँ, इस वीडियो के माध्यम से आपको लगता हो कि कुछ जानकारी मिली है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा के ऑल करना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना।